हेलो दोस्तों तो dudh ki Malai से घी और mawa दोनों साथ में बनाएँगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो घी देखिए इस तरीके से निकल आएगा और mawa भी। तो हमने चार पाँच दिन का मलाई ले लिया है, तो ले करके direct कढ़ाई में रख के गैस पे चढ़ा देंगे और पकाना शुरू कर देंगे। तो इस तरीके से चलाते हुए पकाना है ताकि ऊपर की तरफ ना निकल जाए। और ये एक, एक बार तो खूब अच्छे से दूध की जैसा हो जाएगा, फिर धीरे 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 पक करके इस तरीके से गाढ़ा होने लगेगा। देखिए इस तरीके से गाढ़ा हो रहा है और इसको प्रॉपर चलाते रहना है क्योंकि नीचे लगने का डर रहता है। गैस मतलब तेज़ गैस नहीं करना है, नहीं नीचे जलने लगेगा। तो आप इस तरीके से चलाते हुए बराबर पकाइए। और पकाने के बाद में कुछ लोग तो रात में जोरन डाल करके मलाई में रख देते हैं और सुबह से मिक्सर के में पीस करके और इस तरीके से छाछ अलग कर लेते हैं और उसका मक्खन अलग करके और तब घी निकालते हैं। लेकिन मैं direct मलाई रख करके और direct मलाई का ही घी और mawa दोनों निकालूंगी। और mawa से तो कभी मिठाई उठाई भी बहुत अच्छी से बन जाती है, पेड़े बन जाते हैं और भी कोई मिठाई बनाना, मिल्क केक बनता है, बहुत अच्छा बहुत टेस्टी बनता है। तो देखिए कितना अच्छा सा घी अलग हो गया है और इसका mawa अलग हो गया और कलर भी बहुत अच्छा होके आया है, हल्का ब्राउन है, बहुत अच्छा बहुत टेस्टी दिखने में भी लग रहा है। तो इस तरीके से चलिए अब हमारा ये mawa और घी बन के रेडी हो गया है। थोड़ा ठंडा होने पे मैं अब इसे छन्नी से इस तरीके से छान लूँगी। तो छानने के बाद में घी अलग हो जाएगा और mawa अलग हो जाएगा। तो हम इस तरीके से छान लेंगे और अच्छे से दबा दबा के पूरा घी निकाल लेंगे। इस देखिए कैसे कलछी की सहायता से मैं दबा रही हूँ, इसी तरीके से आपको भी दबा दबा के पूरा घी अलग कर लेना है और mawa अलग कर लेना है ताकि mawa में ज़्यादा घी ना रहे। और ये हमारा देखिए घी कितना बढ़िया सा इतना निकला, करीबन 300-400 ग्राम तो घी निकला ही होगा।